सबसे बड़ी राइवल्री के लिए हो जाएए तैयार इंग्लेंड और उस्टेलिया में कौन मारेगा बाजी दाफ पर होगी 140 साल पुरानी एशिस की ट्रॉफी इस कहानी की शुरुवात हुई थी 1882 में जब इंग्लेंड के ओवल मैदान पर उस्टेलिया ने अपनी पहली जीत दर्ज की ऐसे में इंग्लिश न्यूस पेपर दे स्पोर्टिंग टाइम्स ने एक आर्टिकल में लिखा कि इंग्लिश ट्रिकेट विच डाइड एद दी ओवल अन 29 अगस्ट 1882 और उस समय के इंग्लिश कैप्टेन इवो बलिग ने उस राख को फिर से हासिल करने की कसम खाई और फाइनली इंग्लिश मीडिया ने इसे नाम दिया इंग्लिश कैप्टेन को दे दी तब से शुरू हुई ये जंग आज भी क्रिकेट की दुनिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर है अब तक कुल बहतर आशेस सीरीज खेली जा चुकी है इसमें 34 बार उस्टेलिया जीता है और 32 बार इंग्लिड तो 6 दफा ये सीरीज डौ रही है 16 जून से एक बार फिर दोनों टीमे टकराएंगी और जी जान लड़ा देंगी आशेस के लिए एक तरफ होगी वर्ल टेस्ट चैंपियन आस्टेलिया तो दूसरी तरफ बास बॉल खेलने वाली इंग्लिश टीम इंग्लिड की टीम पिछले एक साल में बेंट स्टोक्स की कप्तानी और ब्रेंडन मैक कुलम की कोचिंग में अग्रेसिव क्रिकेट खेल रही है इंग्लिड के युवा बल्लेबास, हैरी ब्रूक, बेंट टकिट तो टेस्ट में भी T20 खेल रही है तो जॉनी बेस्टो, जो रूट और बेंट स्टोक्स का अनुभव इस बल्लेबासी क्रम को और भी मद्बूत बनाता है लेकिन इस बार चैलेंज आसान नहीं होगा क्योंकि सामने होगा और स्ट्रेलिया का बोलिंग अटैक मिचल स्टाक, पैट कमिंस, जोश हैजलवुड और नेथन लायन इंगलेंड के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकते हैं इंगलेंड के पास जेम्स एंडर्सन और स्टूर्ट ब्रॉट का अनुभव जरूर है लेकिन क्या वो पांच टेस्ट तक अपनी फिटनेस बरकरार रख पाएंगे बल्लेबाजी की बात की जाए तो वोर्नर, स्टीव स्मिर्ट, मानस लबुशेन, ट्रेविस हेड्ट, औस्टेलिया को काफी मजबूत बनाते हैं ऐसे में ऑस्टेलिया की टीम का पलड़ा भारी नजर आ रहा है अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि इंग्लेंड का ये बास्बॉल स्टाइल वर्ल्ड टेस्ट चैंपियान ऑस्टेलिया को टक्कर दे पाता है या नहीं योरो रिपोर्ट, स्पोर्ट्स तक